एक बार फिर स्वागत है मेरे स्टेडी वी के चैनल में आप सभी का देखिए आज हम MTS पेपर टू एक्जाम पैटन की बात करेंगे देखिए एक्जाम चो टाइप आप टीर टू का जो होगा वो होगा डिस्केप्टिप एक्जाम होगा जिसमें आपको एसे और लेटर को ल लिखना होगा एक्जाम जो इनका मार्क से वह उनके मेरिट टेस्ट में एड नहीं किया जाएगा यह स्ट्रिप क्वालिफाइंग नेचर के एक्जाम नेशन होंगे और देखिए आपको टोटल डियूरेशन जो टाइम्स के दिये जाएंगा वो थर्टी मिनिट्स होंगे जिसमें आपको एसे और लेटर लिखना होगा एड सीडल ओफ तूसरेशन के एड सीडल के नुसा आप गाइड सेट्सेट्स आप लेगवेजेशे से उसमें आप कोई विभासा में आप लिख सकते हैं आप कोई जरूरी नहीं है कि आप हिंदी में ही लिखे या इंगलिस मे लिखे आप को जो लेंग्वेज पसंद है आप उस लेंग्वेज में लिखिए जैसे देखिए अशामी बेंगॉली गुजराती हिंदी कौनाक कौनाडा कौनाकी मल्यारम मनिपूरी मराथी यह जितने भी भासा 22 लेंग्वेज जो है जी जो अनुसा एट सिड्डूल अफ कंस करेंगे ले लेकिन हम पहले से च उससी है क champions करेंगे लेकिन की सबसे पहरे हम देखते हैं कि जो CHSL, SSC CHSL 2015 TA2 में जो descriptive questions asked किये गये थे उसमें देखिए ऐसे लिखने आया था आपको स्वच भारत पिसन इन बाउट 250 वर्ट्स और लेटर जो है 200 वर्ट्स इन sports security department of sports government ये आये हुए थे और sports authority को एक लेटर लिखना था 200 वर्ड में तो मतलब आपको अगर एसे लिखने के लिए देगा तो आपको 250 वर्ट्स में होगा और लेटर अगर आएगा तो वो 150 to 200 वर्ट्स में होंगे तो देखिए CHSL जो 10 प्लस 2 का SSC लेवल का जो descriptive type का exam हुआ था last year 2015 में जो हुए थे उसमें देखिए स्वच भारत मिशन्स पे हाई सोवर्ड आया थे और एक लेटर आया था कि sport और 30 को लिखना था जिकी यहां पर एक sport और 30 को लिखना था लेटर लिखना था ठीक है तो इस प्रकार देखिए और लेटर का 2016 में जो आया हुए थे लास्ट येर उसमें देखिए लेटर आया थे sport और 30 अबाउट असेस्मेंट और पफरमेंस अब इंडिया रियो ओलम्पिक 2016 एंड साजेशन तो इंप्रोब द पफरमेंस तो नॉर्ट नॉर्ट अंपलें मतलब कि लेटर आया था 200 वर्ड का और इसमें आया था स्वच भारत मिशन स्वच भारत मिशन और यह जी जो फॉर्मेट होता है वो फॉर्मेट के थोड़ा देख लेते हैं कि किस फॉर्मेट मैं आपको लिखने के लिए देता है देखिए इस टाइब का फॉर्मेट होता है और इसमें हर हर कॉलम में हर एक वर्ड लिखना होता है इस प्रकार से आपको अगर 200 वन पेज म में लिखे हुए हैं ताकि उसको एक्जामिन करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी इस प्रकार के आपको फॉर्मेट होगा इसे या लेटर को आप लिख सकते हैं तो देख रहे हैं मतलब स्वच भारत मिशन्स इसे में बेटी बचा और बेटी पाढ़ हो इस प्रकार के प्राइम मिनिस्टर हमारे जुन्दारेंद्र मोधी के द्वारा जो इस्टेबलिस्ट जुचाद नहीं नहीं स्कीम को पॉब्लिस्ट किया गया है उसको यहां पर दिक दिया हुआ है यानि कहीं नहीं कहीं चुलों को करेंट अफेर्स या निउस्पेपर डेली पढ़ रहे है उनके लिए अच्छा है विए जिनको अगर स्वच भारत मिशन या बेटी बचा बेटी पढ़ाओ के बारे में पता होगा वही नहीं इस इस एक लिख पाएंगे जिनको पता ही नहीं है वो कैसे लिख पाएंगे तो आप जासे तक करेंट अफेर्स टॉपिक जो है उस प नॉट ओनली और एससी एंटी एस एक्जामनेशन्स अल टाइप ऑफ कंपर्टेटीव एक्जामनेशन्स के जो पेपर टू के डिस्क्रिप्टी पेपर है उसके लिए बहुत ही वो इंपोर्टेंट होंगे तो चलिए कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट देख लेते जिसको आपको अच्छी तरह से देख लेना चाहिए देखिए गूट्स एंड शर्विसे टेक डेमर्टाइजेशन्स डेमर्टाइजेशन्स ब्लेक मनी कैसलेस एक्नॉमी प्रधान मंत्री जंधनी यूजना बेटी बचाव इंपावर्मेंट रूल टेक्नोलजी ओफ इंग्रोश डेवलप्मेंट एडिक्सेशन और ब्लेक मनी कांट्री स्टेकन अबाई गौर्वर्न प्रवेसी कुछल विकास यूजना डिजिटल भी में अपसे इनिश्वेक्स मतलब कहीं न कहीं कहीं न कहीं जो है लेटेस्ट कर आलोग करना होगा आपको और उसी से की डिलेटेट ज्यो है ऐसे में आने की जहागी जर्श ज्यादा चान्सेस तो नरेंदमोदी मेरे कहने का मतलब आप तो समझ रहेंगो नरेंदमोदी मियूर्विस conteú ने भी विश्किम उसको आप ज्यादा सक ज्याeed बढ़़ जाईए औ और NCRT के book 8-10 class के जो है लेटर और इसे के format को देख लीजे थोड़ा उससे भी आपको बहुत help होने वाली है और एक book मैं recommend करूंगा जिसको आप ले ले तो वह आपको useful सावित होगी जो एसे सी मट्यस के जो पेपर टू examinations होंगे आई होब तो देखिए मैं आपको यह book recommend करता हो for your sscmts जो पेपर टू के descriptive type examinations होंगे उसके लिए मैं आपको यह book recommend करता हो यह आपके लिए helpful सावित होने वाले है इसमें इसको आप follow करिए अच्छे तरीके से यह आपके लिए बहुत ही useful होगा यदि आपके नियरिस्ट वहां जहां पर आप रहते हैं वहां नियरिस्ट इस्टोर में आपको available है यह book तो वहां से खरीश रखते हैं इसको otherwise नहीं तो मैं इसके description यह अपने description में इसके link को provide कर दूँगा आप यहां से भी टारे इसको purchase कर सकते हैं तो देखिए यह book प्लस आप NCIT की जो 8-10 class के जितने इंग्लिस के book है उसको थोड़ा एसे या लेटर के लिखने के pattern को समझ लीजिए थोड़ा उससे भी देख लीजिएगा या फिर आपको उसके भी book मिलते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं ओके तो यही था एससी MTS जो पेपर टू के descriptive टाइप के जो होने वाले हैं उससे कुछ मेरे तरफ आपको और स्रजेशन यदि अच्छा लग है तो प्लीस का लिख और शेर करे घंश लागा अपने फ्रेंड़कों के साथ और चैनलों पर नयाएं तो प्ली descriptive type of examination MTS tier 2 thank you